हेलो दोस्तों, मैं पूजा आपको अपने यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आप लोग कैसे हैं ये कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मित्रों, आज बात करेंगे कि प्रेगनेंसी में झाड़ू पोछा किस महीने लगाएं और किस महीने ना लगाएं। ये बहुत लोगों का भ्रम है कि क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। चलिए जानते हैं। देखिए मित्रों, जब आप पहली बार प्रेगनेंसी कंसीव करती हैं तो आपको एडवाइस मिलना शुरू हो जाता है कि आप ये करिए, आप वो करिए, क्योंकि आपके बड़े बुज़ुर्ग जो हैं या फिर आपके जो बुज़ुर्ग लोग हैं आपको सलाह देने लगते हैं कि आप ये ये करो या फिर आप ये सारा काम करो या ये काम मत करो, आपको ये खाना है, आपको ये पीना है। तो देखिए फ्रेंड, मेरा तो ये सलाह है कि आप पहले ट्राइमेस्टर यानी वन टू थ्री महीने आप झाड़ू पोछा बैठकर या फिर कपड़ा धोना बैठकर, ये सारा काम आप बिल्कुल भी ना करें, या फिर आपको कोई वज़न वाला काम करना हो ये आप बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि इससे मिसकैरेज हो सकता है। मेरी एक फ्रेंड का अभी-अभी मिसकैरेज हुआ है, उसने यही सेम गलती की है कि उसने बहुत देर तक दो तीन घंटे बैठकर कपड़ा धो दिया था, जिससे कि उसका ब्लीडिंग होना शुरू हो गया। सुबह सुबह ही उसका ब्लीडिंग होना शुरू हो गया और जब डॉक्टर के पास गई तो डॉक्टर ने एक अल्ट्रासाउंड किया और जिसमें उसको पता चला कि उसका बच्चा ही अब नहीं रहा, यानी कि सब जो ब्लीडिंग हो रहा था उसमें सब बच्चा ही ख़राब हो गया। तो उस तो उसका अभी अभी दूसरा मंथ शुरू हुआ था। तो मैंने सोचा कि आप लोग को भी ये इन्फॉर्मेशन देना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए मित्रों, आप पहले के ट्राइमेस्टर में आप ये सब काम बिल्कुल भी अवॉइड करें, आप ये सब काम बिल्कुल भी ना करें। आप शुरू के तीन महीने बिल्कुल भी सीढ़ियाँ चढ़ना, झाड़ू पोछा देर तक करना या फिर देर तक बैठ के प्रेस करना या देर तक बैठ के कपड़ा धुलना, ये सब काम आप बिल्कुल भी बंद कर दें। अगर आपके घर में कोई नहीं है तो आप खड़े होकर झाड़ू पोछा करें। इसके लिए आप मार्केट से एक बड़ा सा झाड़ू ले लीजिए। इसके बाद आप आजकल तो mop का mop भी मिल रहा है पोछा लगाने के लिए, तो आप इसका इस्तेमाल करें। लेकिन आप बैठ के झाड़ू पोछा पहले फर्स्ट ट्राइमेस्टर में बिल्कुल भी ना करें। आप इससे अपने आप को बचाव करें, उससे आप पोछा लगा सकती हैं और बैठ कर ना लगाएं। एक से तीन महीने तक बिल्कुल भी ना लगाएं। आपकी प्रेगनेंसी में कोई कॉम्प्लिकेशन है, जैसे कि बच्चेदानी का नीचे होना या फिर बच्चेदानी का कमज़ोर होना या फिर आपको प्रीविया प्लेसेंटा की शिकायत है या फिर आपका बच्चा कमज़ोर है, तो ये सब शिकायतों से भी आपको डॉक्टर बेड रेस्ट दे देता है। तो आप इस समय झाड़ू पोछा छोड़िए, आप कंप्लीट बेड रेस्ट करिए। आपको कुछ नहीं करना है, ना उठना है ना बैठना है, कंप्लीट बेड रेस्ट करना है। अब बात करते हैं कि चार से छः मंथ में अगर आपकी प्रेगनेंसी हेल्दी है, कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है, तो आप बैठकर झाड़ू पोछा लगा सकती हैं। अगर आपको बैठकर झाड़ू पोछा लगाने में नाभि के नीचे या प्राइवेट पार्ट में दर्द महसूस होता है तो आप खड़े होकर लगाइए, लेकिन आप ज़्यादा देर तक खड़े ना रहें, बीच बीच में रेस्ट भी करती रहें। इसके बाद अगर आपकी प्रेगनेंसी में कोई कॉम्प्लिकेशन है तो आप इस काम को बिल्कुल भी ना करें। लेकिन हाँ, एक बात याद रखें कि आप कोई भी काम करें, आपके पेट पे दबाव नहीं पड़ना चाहिए। आपके पेट पे दबाव पड़ेगा तो वही आपको नुकसान करता है, इसलिए आप अपने पेट पे दबाव ना करें, ना डालें। अगर कोई काम में कंफर्टेबल फील ना करें तो वो काम बिल्कुल भी आप ना करें। अब बात करते हैं सात, आठ और नाइन मंथ में, यानी कि थर्ड ट्राइमेस्टर के बारे में। इस समय आपको पेट बड़ा होने लगता है और आपका वेट भी गेन हो जाता है। तो देखिए, इस समय आप थोड़े से काम में ही थक जाती हैं होंगी। कितने महिलाओं का कमेंट भी आता है कि मैम मैं थोड़ा बहुत काम करती हूँ तो थक जाती हूँ। तो अगर आप बैठकर झाड़ू पोछा लगाने में कंफर्टेबल फील नहीं कर पाती हैं तो आप बिल्कुल भी मत कीजिए। आप जिस काम में अपने आप को कंफर्टेबल फील करें आप वही काम करें। आप ज़बरदस्ती कोई भी काम न करें। किसी के कहने में आकर आप ज़बरदस्ती अपने बॉडी को ज़्यादा थकाएं नहीं। जिसमें आप अपने आप को अनकंफर्टेबल फील कर रही हैं वो काम आप बिल्कुल भी ना करें, बिल्कुल भी अवॉइड कर दें। कोई ज़रूरी नहीं कि झाड़ू पोछा करने से ही नॉर्मल डिलीवरी होती है। पहले के ज़माने में महिलाओं के पास समय का अभाव होता था, इसलिए वो ऐसा कहती थी और करती थी और दूसरों से करवाती थी। आपके पास समय है तो आप वॉक करें, योगा करें, एक्सरसाइज करें आराम से, कोई जल्दबाजी इसमें बिल्कुल भी आप ना करें। स्क्वाट्स करें। स्क्वाट्स में आप जैसे इंडियन टॉयलेट में बैठते हैं वैसे आप थोड़ी देर के लिए अपने आप को होल्ड करें, जिससे आपके मसल्स जो पेल्विक एरिया के मसल्स हैं वो फ्लेक्सिबल होता है और लचीला भी होता है। अगर आप झाड़ू पोछा लगाना चाहती हैं तो लगा सकती हैं, इसमें कोई दिक्कत या फिर कोई परेशानी नहीं है। लेकिन आप अगर उसमें कंफर्टेबल फील करें तो ही लगाएं, ज़बरदस्ती का कोई काम ना करें, क्योंकि आपको नॉर्मल डिलीवरी के लिए अपने बॉडी को और अपने मानसिक स्थिति को तैयार करना है। अगर आप अभी से अपने आप को थकाने लगेंगी तो उस समय आपको बहुत ज़रूरी होती है अपने बॉडी का एनर्जी, जो एनर्जी होता है उस समय आपको बहुत एनर्जी की ज़रूरत होती है। आपके पेट पर कोई दबाव नहीं पड़ना चाहिए झाड़ू पोछा लगा रही हैं तो, नहीं आपकी पानी की थैली भी फट सकती है और जब आपकी पानी की थैली फटेगी तो आपको भारी नुकसान या फिर कह ले कि आपको दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। तो मित्रों, ये हमारा वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और लाइक शेयर ज़रूर कर लेना। मिलते हैं अगले और अच्छे वीडियो में, तब तक धन्यवाद। Thank you for watching and आप अपने और अपने बेबी का ख्याल रखें। God bless you.